क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए। देखिए EPFO का एग्जाम कब होगा सब लोग पूछ रहे थे, Recruitment टेस्ट कब होगा, अब फाइनली डेट आ गई है। मैंने आप लोगों से कहा था पंद्रह दिन उसने बोला है, वो बहुत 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 ज़्यादा समय देगा, करीबन ढाई महीने, करीबन ढाई महीने उसने दिए हैं, सेवेंटी थ्री डेज हैं अगर आज से देखें, जब से ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून से। तो देखिए अब इसमें क्या है कि ये डेट देखिए UPSC की वेबसाइट है, यहाँ पे ये इन्होंने नोटिफिकेशन दे दिया। अब इससे रिलेटेड क्या कैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे अगले साठ दिन का, ठीक, अगले साठ तिहत्तर दिन है वैसे तो हम लोग थोड़ा सा पहले ही करेंगे सत्तर दिन, और उसमें भी उनचास दिन का मैंने एक छोटा सा टाइमलाइन बनाया है कि डे वाइज शेड्यूल आप क्या फॉलो कर सकते हो, इसको फॉलो करो। कई सारी चीज़ें जोड़ के मैं बता रहा हूँ, इसी वीडियो में आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। चलिए चलते हैं। अब देखिए सबसे बड़ा जो सवाल थे, सबसे ज़्यादा जो सवाल लोगों ने पूछे वो ये पूछे कि सर current affair पढ़ें तो कहाँ से कहाँ तक, कहाँ से पढ़ें, सारी चीज़ें पूछी गई। तो देखिए अब जो EPFO की नई डेट आई है पाँच सितंबर दो हज़ार इक्कीस, लिख लो रख लो, इसी में करना है, तिहत्तर दिन है, सत्तर दिन में कंप्लीट करो उसे। Current affair की Strategy क्या होगी, देखिए जनवरी दो हज़ार बीस, ठीक है, जनवरी दो हज़ार बीस से लेके जुलाई दो हज़ार इक्कीस तक की बात आपको करनी है, current affair पूरी करनी है। हमारी जो study for civil services की मंथली जो पीडीएफ आती है इससे कर लीजिए, सारा कुछ हो जाएगा। इसके अलावा EPFO card और इसकी Playlist मैंने दे रखी है, ये पूरा आप लोग जो है इसको पूरे निपटा दीजिएगा। सिर्फ थर्टी सेवन वीडियोज़ हैं, लेकिन इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें दे रखी हैं, तो ये आप लोग के लिए काफ़ी फायदेमंद होगा। इसके बाद देखिए ये तो मैंने बताया आपको जनवरी दो हज़ार बीस से लेकर जुलाई दो हज़ार इक्कीस। इसके अलावा आपको गवर्नमेंट स्कीम जो है जैसे कि insurance है, बीमा संबंधित, pension से, सोशल सिक्योरिटी रिलेटेड जो है, ये जितनी भी ऑन गोइंग है, अभी जो चल रही हैं, ये सारी ही करनी है। और मैंने इनको कंप्लीट कर रखा है। Social Security in India वाले जो है वीडियो जो पूरी सीरीज है उसमें भी कर रखा है, साथ ही साथ EPFO में भी कई सारे इंक्लूडेड हैं, और जितने भी टेस्ट सीरीज हमारी हो रही हैं उन सब में भी ये जो है इंक्लूडेड है, तो इनको आप कर सकते हो। Current affair जो है आपको industrial relation, labour law, labour reform वाले और सोशल सिक्योरिटी इनसे रिलेटेड भी मैंने एक Playlist बना रखी है, उसमें दे रखा है current affair, ठीक, जो आपका लेबर रिफॉर्म्स हो गए, ये सारी चीज़ें, ठीक। Current affair और क्या करना है, इकोनॉमी, पॉलिटी और साइंस, इन पे थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करना है, ठीक। इसके बाद देखिए EPFO से संबंधित जो current affair की है, स्पेशल current affair, वो एक Playlist हमारी बनी हुई है ओनली current affair वाले चैनल पे, ओनली current affair वाले चैनल पे, उसको आप लोग फॉलो कर लीजिए, आराम से कर लीजिए। और हमारी जो टेस्ट सीरीज होती है, ठीक, आपकी study for civil services की EPFO की टेस्ट सीरीज जो चल रही है उसमें सेक्शनल टेस्ट भी दे रखा है current affair का। इसके अलावा जो भी और टेस्ट हो रहे हैं उसमें भी current affair से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं, वो सारे आप लोगों को करने हैं बस। इसके अलावा current affair और कुछ नहीं आ सकता, ये बहुत बिल्कुल पर्याप्त है। अब इसमें बिल्कुल ये मत पूछिएगा कि सर ये इनफ है कि नहीं है, ये सब क्वेश्चन अगर आपको लग रहा है कम है तो आप जहाँ से इन, इन सब चीज़ों को पढ़ने के बाद अगर आपके पास टाइम है तो आप पढ़ लीजिएगा कहीं और से, ठीक, जितना भी आपको पढ़ना हो। अब देखिए इसके बाद जो मैंने एक पहले वीडियो दिया था सिक्सटी डेज, याद आ रहा है, sixty days एंड नाइट्स का, ठीक। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या थी, देखिए उसकी पीडीएफ यहाँ पे है, ठीक। पीडीएफ पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, ये रही। अब ये क्यों नहीं खुल रही है, चलिए ठीक है। इसका देखिए वीडियो भी है, वीडियो लिंक भी दे रखा है, ओनली current affair वाले चैनल पे आप देख सकते हैं इसको, ठीक। ये वाली
क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने सिविल सर्विसेज पे आज आपके समक्ष लेके आ गए EPFO के लिए।
ठीक, तो देखिए इसको हम वो करते हैं पॉज। इसमें मैंने क्या है इंग्लिश का, फिर उसके बाद जो है आपका आ, सब कुछ जितने भी टॉपिक बता रखे हैं ना, जैसे आप इसको अगर देखोगे तो यहाँ लिखा हुआ most important topics to be covered based on previous question और current affair, ठीक, इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल से रिलेटेड बस ये टॉपिक करने हैं, ठीक, सिर्फ ये टॉपिक और कहाँ कहाँ से दे रखे वो मैंने वैसे यहाँ पे दे रखा है, सोर्स भी दे रखा है। इसके अलावा कहीं मत भटको, इसको ही करना है, सिर्फ ध्यान रख लो मेरी बात, ठीक। आप ज़्यादा भटकने की जरूरत नहीं है, आप ये मत सोचो कि सब कुछ करने के चक्कर में आप जो है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो चीज़ नहीं छोड़नी है। इंडियन पॉलिटी का देखिए ये आ गया, तो अब इंडियन पॉलिटी से सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या क्या है, फंडामेंटल राइट, कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट, यही वाले चीज़ें करो आप, ठीक। और सोर्सेज भी बता रखे हैं, इनको कर लो, ठीक है। और इसके बाद अगर आप देखो, इसके बाद आप लोग का, ठीक, तो ये वाली चीज़ हो गई। आपने इसका पीडीएफ है तो मैंने आप लोग को पेड ग्रुप में दे रखा है, ये यूट्यूब का इसका लिंक है। अब देखिए मैंने क्या है कि आपके लिए एक तिहत्तर दिन है वैसे, लेकिन हम लोग क्या है उनचास, अड़तालीस, उनचास दिन का एक प्लान बनाएंगे, जिसमें कि आप लोग को कम से कम ये वाली चीज़ें करनी है, सब्जेक्ट वाइज आप लोग को करना है, ठीक। तो EPFO exam फिर से बता दे रहा हूँ, पाँच सितंबर, डे वाइज शेड्यूल है, सब्जेक्ट वाइज। अब इंग्लिश है तो इंग्लिश के लिए जैसे मैंने आप लोगों को ऊपर सिक्सटी डेज वाली पीडीएफ में बताया, जो हमने पीडीएफ दे रखी बस वो करना है और वीडियो देखना है, और आप लोग पहले कर भी चुके हो तो आप ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं। इंग्लिश चार दिन में करना है, हिस्ट्री पाँच दिन में करना है, सिर्फ वही वाले टॉपिक्स करने हैं और कुछ नहीं करना है। इसके अलावा current affair जितना बताया पाँच दिन में, पॉलिटी पाँच दिन में, इकोनॉमी पाँच दिन, गैप यानी कि आपका जो है जनरल अकाउंटिंग प्रिंसिपल चार दिन, सिर्फ चार दिन लगेंगे, ज़्यादा कुछ है ही नहीं इसमें। I R आपका इंडस्ट्रियलाइजेशन Labour Laws जो है छः दिन में, और आपका साइंस पाँच दिन में, कंप्यूटर एक दिन। या अब एक दिन जो आप समझ रहे हो ना क्या है, इसको बताऊँ कितने घंटे पढ़ना है। इसके बाद जनरल मेंटल एबिलिटी हो गया, क्वांट हो गया छः दिन, ठीक, और सोशल सिक्योरिटी आपका तीन दिन में, और ये है हुए आपके उनचास दिन, ठीक। टोटल कितने दिन है, सब तिहत्तर दिन है, अगर जब आज से अगर जोड़ो तेईस जून से, जिसमें से तिहत्तर में से मैं कह रहा हूँ उनचास दिन तो आपने ये कर लिया, तो उनचास पचास और ये करीबन तीन हफ्ते आपके पास और बचेंगे। तो तीन अगर आपने ये अच्छे से कर लिया, रोज मैं आपसे गुजारिश है कि रोज आप लोग से चाहता हूँ कि चौदह सोलह घंटे रखिए भाई, EPFO सीधे प्रीलिम्स के बाद जो है इंटरव्यू का है मामला है इसमें, ठीक, बीच में कोई भी जो है सब्जेक्टिव नहीं है, तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप उनचास दिन में ये चीज़ें कंप्लीट करें, ठीक, और उसके बाद तीन हफ्ते जो बचेंगे उसमें फिर से रिवाइज कर लो यार इसको। टेस्ट सीरीज़ हमारी पूरी निपटा दो आप, टेस्ट सीरीज़ को जो ही अगर कर लिया तो कई सारे क्वेश्चन तो यहीं से आएंगे, ठीक। अगर देखिए किसी को ये सही नहीं लग रहा है कि इकोनॉमी पाँच दिन बैठना, उसको लग रहा है कि जो है आप देखिए ये वाली Strategy फॉलो करो, ये ए Strategy है, तो फॉलो करो, कोई दिक्कत नहीं है, तब भी हो जाएगा। अगर आप आपको लगता है कि मल्टीपल सब्जेक्ट करना चाहिए, कि आपको science, computer, general account, general mental ability ये सब भी करना है एक, तो आप क्या करो कि दो दो घंटे के स्लॉट बनाओ। आपको चौदह घंटे पढ़ने, आप सात सब्जेक्ट पढ़ सकते हो, दो दो घंटे के स्लॉट बना लो, ठीक। लेकिन भैया अब अब से चौदह से सोलह घंटे पढ़ना ही पड़ेगा। समझ में आ गई बात? तो ये सारी चीज़ें हैं। आप लोग को एक और खुशखबरी ये बता दे रहा हूँ मैं कि हम लोग जो है जल्दी ही जो है जल्दी जहाँ तक है उनतीस या तीस तारीख से नया जो है EPFO का पेड ग्रुप ओपन करने वाले हैं। साठ दिन का क्रैश कोर्स होगा। अगर आप इसको ज्वाइन कर लोगे तो आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, सारा स्टडी मटेरियल जितना हमने होता है वो मिल जाएगा, ठीक। और जितना भी डाउट्स आपके रहेंगे सब कुछ इसमें कर दिए जाएंगे अगर आप कंप्लीट जो है सिक्सटी डेज़ का कंप्लीट जो है पेड ग्रुप ज्वाइन करते हो। अदरवाइज सिर्फ टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करोगे तो भी जो है आपको सिर्फ टेस्ट सीरीज के डाउट जो है क्लियर किए जाएंगे। तो ये एक जो है आधारशिला रखी गई है अब आगे के लिए कैसे कैसे क्या क्या करना है, सारी चीज़ें मैंने आपको जो है इसमें बताई हैं। current affair का ज़्यादा क्वेश्चन थे तो मैंने उसको यहाँ पे बता दिया। इसके अलावा जो है हर सब्जेक्ट के टॉपिक्स कौन कौन से करने वो मैंने आपको यहाँ बता दिए, और हर सब्जेक्ट को कितना समय देना है अगले अड़तालीस उनचास दिन में वो मैंने यहाँ पे बता दिया। इसको आपने कर लिया तो आपके पास तीन हफ्ते और होंगे जिसमें कि आप लोग आसानी से कर सकते हैं। बशर्ते ये चीज़ है कि जो जैसे हम लोग के सोर्सेज लिमिटेड हैं, सारी चीज़ें बता रहे हैं जो रेलिवेंट है मोस्ट, उनको अगर, अगर आप करोगे तो ज़्यादा आसानी से कर सकोगे। और नया पेड ग्रुप हमारा चालू होने वाला सिक्सटी डेज़ का क्रैश कोर्स होगा, तो आप लोग इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। Eight five six four double eight zero five three zero और nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके। चलिए फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है, वंदे मातरम।